Hi everyone, this is Prem. क्या हाल चाल है मेरे दोस्त? Let me know in the comment section. वैसे आज की ये वीडियो आपकी ही डिमांड पर है, क्लास टेंथ की साइंस से। जी हाँ, चैप्टर नंबर वन Chemistry का Chemical रिएक्शंस एंड इक्वेशंस, बस उसी चैप्टर का एक अभिन्न हिस्सा है balancing of chemical equation. वैसे इस टॉपिक का पूरा हवा बना के रख दिया है कि बहुत डिफिकल्ट है balancing, बहुत डिफिकल्ट है chemical equation को बैलेंस करना, ऐसा कुछ भी नहीं है मेरे दोस्त। आज के इस वीडियो में हम किसी भी अनबैलेंस्ड chemical equation को आप कैसे बैलेंस करते हो उसके टिप्स बताएँगे। टिप्स में कुछ ऐसी चीजें हैं जो आपने कभी पढ़ी नहीं होगी भाई, सुनी नहीं होगी, बस वीडियो देखते जाओ। दूसरा, हम आपको एक्चुअल करके दिखाएँगे कि किसी भी अनबैलेंस्ड chemical equation को कैसे बैलेंस करोगे एग्जाम्पल्स के साथ ऑब्वियसली। तो क्या आप रेडी हो? चैनल को सब्सक्राइब कर दो यार, मुझे बोलना पड़ता है बार बार, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। अब चलते हैं हम इस वीडियो के पहले हिस्से की तरफ। तो भाई साहब, अब जो विजुअल्स आपकी स्क्रीन पर दिखने वाला है ना, इसको बहुत ही ध्यान से देखना, क्योंकि जिंदगी भर के लिए कैसे आप chemical equation को बैलेंस करोगे ये आपके दिमाग में छप जाने वाला है। Step number one, take unbalanced chemical equation. First आपको क्या करना है, जो स्केलेटल chemical equation जिसको आपको बैलेंस करना है वो आप सामने अपनी स्क्रीन पर लिख लो, ठीक है। अब balancing स्टार्ट करते हैं। कैसे बैलेंस करोगे? सबसे पहले भैया हमको कोफिशिएंट ऐड करना पड़ेगा ताकि हम दोनों साइड के एटम्स को क्या कर पाए, बैलेंस कर पाए। अब कोफिशिएंट क्या होता है, जैसे, अ, हम एक chemical equation लेते हैं H plus O two, ये हो जाता है हमारा एच टू ओ। अब देखो इसमें कोफिशिएंट का मतलब अगर हम इसके आगे बैलेंस करने के लिए टू लगाते हैं तो हमारा ये क्या हो जाता है, ये हो जाता है कोफिशिएंट। और ये जो नीचे वाला होता है ये इसको हम कहते हैं सबस्क्रिप्ट। क्या कहते हैं इसको हम, सबस्क्रिप्ट, ठीक है। तो हम कभी भी balancing के लिए केवल ये कोफिशिएंट ही ऐड करते हैं। स्टेप नंबर थ्री क्या करना है भाई, कोफिशिएंट हम किसमें ऐड करेंगे, सबसे पहले मेटल वाले एलिमेंट्स को बैलेंस करेंगे, उसके बाद नॉन मेटल्स को करेंगे। कैसे बैलेंस करेंगे ये मैं नीचे दिखाऊँगा आपको अगले स्लाइड में। नाउ आखिरी चीज, जब आपने बैलेंस कर लिया है तो आपको काउंट करना है। भाई देखो दो साइड होते हैं किसी भी chemical equation के, ये जो पहला साइड है ये लेफ्ट हैंड साइड है और दूसरा साइड है ये राइट हैंड साइड है। आपको गिन लेना है कि दोनों तरफ दोनों एलिमेंट्स के जो एटम्स हैं वो इक्वल हैं कि नहीं है। इक्वल है तो भाई हमारा बैलेंस हो गया है, और इक्वल नहीं है तो वो अनबैलेंस है। अब इक्वल कैसे करोगे ताकि हम किसी भी chemical equation को बैलेंस कर पाए, इसके लिए हम चलते हैं अपनी अगली स्लाइड पे, how to balance chemical equation. Obviously examples के साथ मैं आपको दिखाने वाला हूं। तो सबसे पहले क्या करेंगे भाई, जैसे छोटे से बड़े में चलते हैं, हमने बड़े-बड़े एग्जांपल्स भी लिए हैं, पहले छोटे से स्टार्ट करते हैं। Na plus C L two N A C L, इसको हमें बैलेंस करना है। सबसे पहला काम क्या होना चाहिए, सबसे पहले लिखो कि भाई कितने एलिमेंट्स हैं, एलिमेंट के नेम लिख लो। सबसे पहले वाले बॉक्स में एलिमेंट, दूसरे वाले बॉक्स में ये हमारा लेफ्ट हैंड साइड होता है, ठीक है, और ये तीसरे वाले बॉक्स में हम लिखेंगे राइट हैंड साइड। आपको ऐसे बना लेना है तीन बॉक्सेस, क्योंकि यहाँ पर केवल दो ही एलिमेंट है ना, तो हम दो ही के नाम लिखेंगे। सबसे पहला एलिमेंट क्या है, एन और ए। दूसरा एलिमेंट क्या है, सी एल। अब गिनो कि लेफ्ट हैंड साइड में भाई हमारे सोडियम के पास यानी एन ए के पास कितने एटम्स हैं। तो भाई लेफ्ट हैंड साइड मतलब ये वाला साइड, यहाँ पर तो सिर्फ एक ही एटम है एन ए का, तो हम क्या लिखेंगे यहाँ पे, वन लिखेंगे, ठीक है। अच्छा अब देखो राइट हैंड साइड में देखो एन ए के कितने एटम्स हैं, ऑब्वियसली यहाँ पर भी एक ही एटम है, तो हम यहाँ पर लिखेंगे एक। कैसे पता चलता है भाई, इसके ना आगे साइन है ना नीचे साइन है, मतलब ये अकेला है, वन है, तो इसका जो हमारा एटम होगा ये वन ही होगा। अब सी एल यानी क्लोरीन के कितने एटम्स हैं यहाँ पर, लेफ्ट हैंड साइड में आपको कितने एटम्स दिख रहे हैं क्लोरीन के, दो दिख रहे हैं मुझे, तो तुम्हें कुछ अलग दिख रहे हैं क्या, नहीं ना, तो यहाँ पर भी हम टू लिखेंगे लेफ्ट हैंड साइड में। अच्छा यहाँ पर राइट हैंड साइड में क्लोरीन अकेला है यानी केवल एक है, तो भाई ये अनबैलेंस्ड है, हमें बैलेंस करना है। अब हम जो मेथड यूज करेंगे इसको हम हिट एंड ट्रायल मेथड कहते हैं। अब आपको क्या लगता है यहाँ पर दो है तो इसको दो बनाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, ऑब्वियसली मल्टीप्लाई करना पड़ेगा टू से, तो हम यही करेंगे। तो भाई ये अनबैलेंस्ड है, अब हम इसको बैलेंस करना स्टार्ट करते हैं। हमें क्लोरीन में सबसे पहले टू मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। कैसे करोगे, एन ए और प्लस, ये क्वेश्चन देखते रहो आप, N A plus C L two, इधर दो एटम्स हैं, हमें दूसरी तरफ भी दो एटम ले आना है, तो हम लिखेंगे टू एन ए सी एल, क्योंकि अकेले सी एल में तो हम टू ऐड नहीं कर सकते क्योंकि ये कंपाउंड है ना एन ए सी एल, ये अलग तो नहीं हो सकता। तो भाई हमें एन ए और सी एल दोनों के सामने टू लगाना पड़ा। अब क्लोरीन तो बैलेंस हो गया है, टू इंटू टू हमारा टू इंटू वन हमारा टू हो गया, इधर भी टू है तो क्लोरीन तो बैलेंस हो गया। लेकिन टू मल्टीप्लाई करने की वजह से जो एन ए है यानी जो सोडियम है ये भी हमारा अनबैलेंस हो गया है, राइट हैंड साइड में ये भी टू से मल्टीप्लाई हो गया है। तो अब हमारे पास भाई राइट हैंड साइड में सोडियम के दो एटम्स हो गए हैं, लेकिन लेफ्ट हैंड साइड में केवल एक ही है। तो अब हम इसको क्या करेंगे, इधर भी सोडियम को दो लगाएंगे, कोफिशिएंट क्या लगाएंगे, टू लगाएंगे। Two N A plus C L two बन जाता है हमारा two N A C L and this is our balanced chemical equation. ठीक है, देखा कितना आसान था, बस ये बॉक्स बनाना है, इस बॉक्स में हमें ऐड करते जाना है। अब देखो हमने क्या किया, यहां पर दो था तो इसमें भी मल्टीप्लाई कर दिया दो, ये देखो टू मल्टीप्लाई किया ना हमने एन ए में लेफ्ट हैंड साइड में, तो इधर हो गया two N A plus C L two, हमारा N A C L two हो गया। ये एन ए यानी सोडियम, सोडियम को जब हम क्लोरीन से रिएक्ट करवाते हैं तो ये हमारा सोडियम क्लोराइड बनाता है। Is it okay?
नाउ एग्जाम्पल नंबर टू और पहले वाले के कंपैरिजन में थोड़ा सा बड़ा chemical equation लेते हैं। आप यहाँ पर क्लियरली देख सकते हो कि इस पूरे chemical equation में केवल दो एलिमेंट्स हैं, H और O। तो सबसे पहला हमारा काम होना चाहिए कि भाई इधर लिखो H और इधर लिखो O, नेम ऑफ एलिमेंट्स लिख लो। अब देखो कि लेफ्ट हैंड साइड में इनके कितने एटम्स हैं और राइट हैंड साइड में इनके कितने एटम्स हैं। पहला L, दूसरा R, ठीक है। तो सबसे पहले H के कितने एटम्स हैं आप यहाँ पर देख सकते हो, दो एटम्स हैं। इधर H के कितने एटम्स हैं, इधर भी H के दो एटम्स हैं। O के लेफ्ट हैंड साइड में दो एटम्स हैं, O के राइट हैंड साइड में दो प्लस एक यानी तीन एटम्स हैं। तो पहले हमने नंबर ऑफ एटम्स लिख लिया, अब हमें बैलेंस करने की कहां पे जरूरत है, ऑक्सीजन पे। क्यों? क्योंकि भाई ऑक्सीजन लेफ्ट हैंड साइड में केवल दो है, बट राइट हैंड साइड में कितना हो गया है, तीन। तो भाई टू को तुम किसी से भी मल्टीप्लाई कर लो वो थ्री तो बन नहीं सकता है। तो हम मिनिमम वन के बाद इसको टू से मल्टीप्लाई करते हैं तो ये इधर हो जाता है फोर। हो जाता है कि नहीं होता? मतलब ऑक्सीजन में लेफ्ट हैंड साइड में आपको टू ऐड करना है। तो ऑक्सीजन है यहां पर, अब हमें कोफिशिएंट लगाना है तो हम यहां पर तो लगा नहीं सकते हैं, तो हम कोफिशिएंट आगे लगाते हैं, टू एच टू ओ टू। अब देखो यहां पर आपको दिख रहा है कि टू और टू मिलके मल्टीप्लाई हो गए फोर, बट ऑक्सीजन के साथ ये हाइड्रोजन भी तो मल्टीप्लाई होगा, ये भी two into two equal to four बन जाता है। हो गया ना। अच्छा, आप राइट हैंड साइड पे आते हैं। राइट हैंड साइड में तो मामला गड़बड़ा गया है क्योंकि भाई इसका केवल दो रह गया, इधर चार आ गया। तो हम क्या करेंगे, इधर राइट हैंड साइड में ये वाला जो टू है इसको ऐसे ही छोड़ दो और यहां पर आगे भी हम टू से मल्टीप्लाई करेंगे। यहां पर वन के साथ जहां पर ऑक्सीजन वन है इसमें मल्टीप्लाई कर देंगे टू से, तो कितना आ जाएगा, टू वन जा टू, टू प्लस टू हो गया हमारा फोर। अब मल्टीप्लाई ऑक्सीजन में हुआ है तो हाइड्रोजन में भी होगा, टू और टू कितने हो गए, फोर। बैलेंस हुआ। अब देखो इधर भी फोर, इधर भी फोर, इधर भी फोर और इधर भी फोर, ठीक है। तो अब हम balancing के जो स्टेप्स होते हैं वो क्या लिखेंगे, सबसे पहले एच टू ओ टू और इसके साथ O two plus H two O, ये हमारा अनबैलेंस Chemical Equation था। तो हमने क्या किया, हमने सबसे पहले यहां पर टू लगाया ताकि ऑक्सीजन टू मल्टीप्लाइड बाई टू फोर हो जाए, ठीक है। तो अगला स्टेप हमने क्या किया, two H two O O two और O two plus H two O, अभी हमने राइट हैंड साइड को टच नहीं किया है, ठीक है। यहां पर हाइड्रोजन फोर हो गया तो इधर भी हाइड्रोजन को फोर होना पड़ेगा, तो कैसे, यहां पर हम ऐड करेंगे टू, ठीक है। अब हमारे पास जो बैलेंस Chemical Equation है वो क्या आ गया, two H two O O two will give us O two plus two H two O. अब दोनों तरफ नंबर ऑफ एटम्स काउंट कर लो, आपको दिखेंगे कि हाँ भैया यहाँ पर देखो हाइड्रोजन के दो दूनी चार एटम्स, यहाँ भी हाइड्रोजन के दो दूनी चार एटम्स। अच्छा, यहाँ पर ऑक्सीजन के टू मल्टीप्लाई टू फोर एटम्स, यहाँ भी ऑक्सीजन के टू प्लस इसके टू हो गए हमारे फोर एटम्स। तो ये हमारा balanced chemical equation हो गया। ये ना हमारा एग्जाम्पल नंबर टू। एग्जाम्पल नंबर थ्री और सेकंड वाले के कंपैरिजन में थोड़ा सा बड़ा chemical equation लेते हैं, क्या हम इसको बैलेंस कर पाएंगे? अच्छा, अब आपके सामने ये जो chemical equation है ये एक अनबैलेंस chemical equation है। कैसे पता चलता है? किसी भी equation के पास दो साइड होते हैं, पहले को हम लेफ्ट हैंड साइड कहते हैं, दूसरे को हम राइट हैंड साइड कहते हैं। तो दोनों तरफ जितनी भी एलिमेंट्स हैं उनके पास नंबर ऑफ एटम सेम होने चाहिए। यहां पर देखो कार्बन के तीन एटम है, यहां पर कार्बन के पास इकलौता अकेला एक ही एटम है। तो ये एक अनबैलेंस chemical equation है, हमें इसे बैलेंस करना है। तो सबसे पहले हम नेम ऑफ एलिमेंट्स लिखते हैं कि भाई कितने एलिमेंट्स यूज हुए हैं। यहां पर सी यानी कार्बन यूज हुआ है, हाइड्रोजन यूज हुआ है और ऑक्सीजन यूज हुआ है। इनके अलावा और कोई एलिमेंट है यहाँ पर? कोई एलिमेंट नहीं है। अच्छा, दो साइड होते हैं, लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड, दोनों में नंबर ऑफ एटम्स कंपेयर करते हैं। सी के पास लेफ्ट हैंड साइड में कितने एटम्स हैं आप गिन लो। सी के पास तीन एटम्स हैं, दिख रहे हैं आपको? बिल्कुल दिख रहे हैं। अच्छा, राइट हैंड साइड में सी के पास कितने एटम्स हैं आप देख सकते हो, इकलौता अकेला है ये यहां पर, तो एक ही एटम है। हाइड्रोजन के पास लेफ्ट हैंड साइड में एट एटम्स हैं, एट लिखेंगे। यहां पर राइट हैंड साइड में हाइड्रोजन के पास कितने हैं? दो हैं, तो दो लिखेंगे। ऑक्सीजन की तरफ चलते हैं, ऑक्सीजन के पास लेफ्ट हैंड साइड में दो है, लेकिन राइट हैंड साइड में आपको दिख रहा है एक ये है, तो वन प्लस ये हमारा एक दो है यहां पर, ठीक है। तो टू एटम्स प्लस वन एटम्स, हमारे पास ऑक्सीजन के राइट हैंड साइड में तीन एटम्स हैं। बट अब हम इसको chemical equation को अब हम इसको बैलेंस करना शुरू करते हैं। तो सबसे पहला स्टेप हमारा होना चाहिए, ये जो अनबैलेंस chemical equation है इसको लिख लो। क्या हो जाएगा हमारा, C three H eight plus O two will become H two O plus C O two. ये हमारा अनबैलेंस chemical equation है। अगर इसको हमें बैलेंस करना है तो सबसे पहले कार्बन से स्टार्ट करेंगे, क्योंकि हाइड्रोजन और ऑक्सीजन किसी भी equation में आते हैं तो ये सबसे लास्ट में बैलेंस होते हैं। यहां पर लेफ्ट हैंड साइड में आपको दिख रहा है तीन एटम्स हैं, राइट हैंड साइड में तीन बनाने के लिए मल्टीप्लाई कर देंगे वन को थ्री से, यही तो होता है ना, थ्री वन जा थ्री, तो इधर भी थ्री इधर भी थ्री। तो राइट हैंड साइड में जो कार्बन के एक एटम्स हैं यहां पर हम थ्री मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा नेक्स्ट chemical equation बन जाएगा C three H eight plus O two will give us H two O plus three C O two. हमने कार्बन के सामने तीन लगा दिया तो इधर भी तीन हो गए कार्बन के एटम और इधर भी तीन हो गए। अब हाइड्रोजन का बैलेंस करना स्टार्ट करते हैं। हाइड्रोजन के पास लेफ्ट हैंड साइड में एट है, लेकिन राइट हैंड साइड में केवल दो एटम्स हैं। तो भाई दो को चार कैसे बनाए? मल्टीप्लाई करके फोर से, ठीक है। टू को हम एट कैसे बना सकते हैं? मल्टीप्लाई कर दो फोर से, हमारा फोर टू ज़ा एट इधर भी हो गया और एट तो इधर है ही। यानी अब हमें हाइड्रोजन के सामने फोर ऐड करना है, यानी हाइड्रोजन के सामने फोर ऐड करना है। तो अगला स्टेप हमारा क्या हो जाएगा? हाइड्रोजन के सामने फोर ऐड करो, C three H eight plus O two will give us four H two O plus three C O two, यही तो हुआ ना। अच्छा, अब एक चीज ध्यान रखना कि जब हमने कार्बन में तीन को मल्टीप्लाई किया ना, तो ये जो कार्बन अकेला नहीं है, ये सी ओ टू यानी कार्बन डाइऑक्साइड साथ में है, तो भाई ऑक्सीजन में भी थ्री मल्टीप्लाई होगा, जिससे oxygen two multiply by three six हो जाएगा, हो जाएगा ना। और ऐसे ही यहां पर फोर एच टू केवल एच से थोड़ी मल्टीप्लाई हो रहा है फोर, ये ओ से भी मल्टीप्लाई होगा। तो हमारा यहां पर जो ओ है पहले तो वन था, लेकिन अब फोर मल्टीप्लाई करने के बाद फोर वन जा four plus two into three six equal to ten हो गया। अब हमारे पास राइट हैंड साइड में टोटल ऑक्सीजन के टेन एटम्स हैं, लेकिन लेफ्ट हैंड साइड में केवल दो है। तो अब हमारा अगला स्टेप क्या होगा? दो मल्टीप्लाई बाई फाइव, तब तो टेन बनेगा ना। अब जो ऑक्सीजन के पास यहां पर केवल दो एटम था, अब हम इसको मल्टीप्लाई कर देंगे जब फाइव से, तो ये हो जाएगा C three H eight plus five O two gives us four H two O plus three C O two. So this is our balanced chemical equation. हमने इस वीडियो में एक सिंपल से लेके मिडल से लेके जो हार्ड वाला क्वेश्चन हो सकता है ना Chemical Equation के balancing में, वो सभी आपको करके दिखाया। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो भाई चैनल को शेयर कर देना, सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना। मिलते हैं एक और धमाकेदार से वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, love you all, जय हिंद।